एक बार लक्ष्मन जी को हनुवान जी से इरिशा हो गई सोचने लगे मैंने बच्पन से भगवान की सेवा की है परन्तु हनुवान को राम भक्त हनुवान कहा जाता है जब हनुवान जी को ये बात पता चली तो उन्होंने च्छाती चीर के सब को प्रभुराम के दर्शन करा दिये सब ने उनके अंतर्मन में उनके रदे में भगवान प्रभु श्री राम के दर्शन किये चीर के च्छाती बोले अपनी पवन पुत्र हनुमाई चीर के छाती बोले अपनी पवन पुत्र हनुमार मेरे मन में बस है राम, मेरे तन में बस है राम मेरे मन में बस है राम, मेरे तन में बस है राम चीर के छाती बोले अपनी पवन पुत्र हनुमार चीर के छाती बोले अपनी पवन पुत्र हनुमार मेरे मन में बस है राम, मेरे तन में बस है राम मेरे मन में बस है राम, मेरे तन में बस है राम चीर के छाती बोले अपनी पवन पुत्र हनुमार चीर के छाती बोले अपनी पवन पुत्र हनुमार मेरे मन में बस है राम, मेरे तन में बस है राम मेरे मन में बस है राम, मेरे तन में बस है राम सीता हरण की आरावण ने प्रभु जी थे अकुलाए हनुमार ने सीता जी को प्रभु संदेश सुनाए सीता हरण की आरावण ने प्रभु जी थे अकुलाए हनुमार ने सीता जी को प्रभु संदेश सुनाए हनुमान जी करते आए प्रभु जी का गुणगान मिर मन में बसे है राम, मिर तन में बसे है राम मिर मन में बसे है राम, मिर तन में बसे है राम चीर के छापी बोले अपनी पवन पुत्र हनुमान लगी लक्ष मन जी को शक्ती देख प्रभु खबराए और से पहले हनुमान जी धौला गिरिले आए उट बैठे लक्ष मन जी को शक्ती देख प्रभु खबराए और से पहले हनुमान जी धौला गिरिले आए उट बैठे लक्ष मन जी लेकर शीराम का नाम मेरे मन में बस एह राम मेरे तन में बस एह राम चीर कच्छाती बोले अपनी पवन पुत्र हनुमान बानर से ना देख के रावर की से ना घबराई पलक छपकते हनुमत ने लंका में आग लगाई बोले प्रभु के साथ मिटा कर रावर का भिमान बोले प्रभु के साथ मिटा कर रावर का भिमान मेरे मन में बस एह राम मेरे तन में बस एह राम चीर के छापी बोले अपनी बवन पुत्र हनुमान मेरे मन में बस एह राम मेरे मन में बस एह राम बिरतन में बस एह राम